कोई भी वर्क करने से पहले उसकी लियाओट उसकी लेवेलिंग प्रोपर तरिके से आपको करना परता है इसके लिए जो है यहाँ पे आप देख सकते हो एक आटो लेवेल हमने लागाया और आटो लेवेल की मदद से जो है यहाँ पे ड्रेनेस का वर्क हम कर रहे हैं उसका प्रोपर तरिके से जो है हमने लेवेलिंग करके ले लिया है तो लेवेलिंग हमने PCC के लिए किया है यहाँ पे मार्किन देख सकते हो और आगे से जो है हमने लेवेल पुरा कॉम्प्रेट कर लिया इसके विज़े से हमने क्या क्या यहाँ पर PCC वर्क चालू कर दिये और PCC वर्क जैसे complete होगा उसके बाद उसके reinforcement का भी वर्क करेंगे उसके बाद जो है उसका side wall का भी वर्क करेंगे एक unique तरीके से तो इसलिए मैं आपको कहोंगा कि वीडियो पुरा देखेगा बिल्कुल skip मत किजेगा हाँ यदि आप हमारी चैनल पे नहीं है तो प्लीज आप हमारी चैनल को जरूर सस्क्राइब कर लीजिएगा आप देख सकते हो दोस्तों जैसे हमारा PCC वर्क कॉंप्लीट हुआ उसके बाद हमने क्या क्या कुछ reinforcement वर्क जो हमारा था हुआ इस प्लेट लगा दिया है जहां पर हम concreting war Lisa में और ये साइजिमन भी आप देख सकते हो जो है हमने पटी जुर चैनल यह उसको और्पर के से हमने fix कर दिया प्रपर measurement करने के बाद उसके बाद यह जो side में जैसे में यूनिक बोल रहा था ये यूनिक ये है कि ये साइड पर आप देख सकते हो हमें मूरूम फिल करना पड़ रहा है क्योंकि मूरूम फिल करने के लिए हमने क्या क्या जो क्यूब्स रहता है जो ब्रेक किया हुआ क्यूब्स है डीय है इस त्रॉप के क्यूब्स को हमने क्या क्या परहला लागा दिया है उसके बाद जो हमने यहां पर मौरूं फिल कर दिया इस से क्या होगा कि हमारा जो एक वन साइट जो Concrete ज्यादा लगने वाला था उसके बाद एक्स्ट्रा जो शेंतित लगने वाला था वो कम लग गया है क्योंकि दोस्तों आप जो देख सकते हो यह जो मैंने जुगाड़ू तरीका आपको बताया हो और यह जो मैंने जुगाड़ू तरीका आपको दिखाया है यह एक यूनिक है क्योंकि हम सिविल इंजिनियर्स हमेशा खास करके हम जो इंडिये के सिविल इंजिनियर्स होते हैं हम हमेशा कुछ यूनिक करने के कोशिश करते हैं और कुछ ऐसा यूनिक करते हैं जो लोगों को भी बहुत ज़्यादा एंटेटेन करता है ऐसा ही और वीड करें